Yes people, good morning, good afternoon, good evening. कैसे सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो आज हम स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट रिवीजन लेक्चर। आपको ऑलरेडी फाइव रिवीजन लेक्चर मिल चुके हैं, ये सिक्स्थ रिवीजन लेक्चर है और इसमें आज हम जो सीखने वाले, जैसा मैंने कल के लेक्चर में प्रॉमिस किया था आपको, मैं ट्रस्ट वाला टॉपिक है वो रिवाइज करवाने वाला हूं। तो आज हम सीखेंगे चैरिटेबल रिलीजियस ट्रस्ट से रिलेटेड, एक्रिएटेड इनकम से रिलेटेड। तो देखो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं taxation of the charitable religious trust. एक बात समझना, आप लोगों ने देखा हुआ है कि चैरिटेबल और रिलीजियस ट्रस्ट होता है उसकी इनकम एग्जेम्प्ट होती है। वो कैसे एग्जेम्प्ट होती है, क्या होती है, वो अपन आज अपन रिवाइज करने वाले हैं। जो चैरिटेबल पर्पस का मतलब है वो मैं आपको लास्ट में रिवाइज करवाऊंगा कि चैरिटेबल पर्पस का मतलब क्या होता है। सबसे पहले मैं आपको एक एक सेक्शन है वो रिवाइज करवाने वाला हूं। सबसे पहली सेक्शन होती है सेक्शन 11(1। 11(1 ये बोलती है कि income derived from property held under trust. Trust को जो भी इनकम होती है उस इनकम में से देखो 15% का स्टैंडर्ड डिडक्शन मिल जाता है, 85% जो बचता है 85% में से जितना आपने अप्लाइड कर दिया फॉर द चैरिटेबल और रिलीजियस पर्पस इन इंडिया वो लेस हो जाएगा और जो भी बचेगा that will be taxable income for the trust. तो मैंने क्या बोला, ट्रस्ट की जो भी इनकम होती है, income derived from property held under trust, उसका 15% स्टैंडर्ड डिडक्शन ले लो, 85% जो बचेगा उस 85% में से जितना आपने अप्लाइड कर दिया चैरिटेबल और रिलीजियस पर्पस के लिए वो आप लेस कर दो और जो भी बचेगा that will be the income of the trust. अब एक और चीज समझना, मैंने यहां पे बोला कि जो आप चैरिटेबल और रिलीजियस पर्पस के लिए अप्लाइड कर देते हो वो लेस कर दो, बट अप्लाइड का मतलब क्या होता है मैं बता दूं। अप्लाइड का मतलब आपका revenue as well as capital, जो भी खर्चे करते हो, जो भी ट्रस्ट के लिए रेवेन्यू कैपिटल खर्चे करते हो वो सब अप्लाइड में आ जाएगा। अब एक और चीज समझना, क्या आपने कोई असेट खरीदी वो अप्लाइड में आएगी? आंसर इज यस, आएगी। एज वेल एज द मतलब ट्रस्ट के जितने भी खर्चे होते हैं वो सब तुम्हारे अप्लाइड में आ जाते हैं। लेकिन एक चीज समझना, किसी और ट्रस्ट को डोनेशन दिया क्या वो भी अप्लाइड में आएगा? मैं बता दूं किसी और ट्रस्ट को डोनेशन देते हो तो वो अप्लाइड में आएगा, लेकिन एक चीज समझना, अगर किसी और ट्रस्ट को आपने डोनेशन दिया एज अ कॉर्पस डोनेशन तो वो तुम्हारे अप्लाइड में नहीं आएगा। एक और चीज समझना, अगर आपको कॉर्पस डोनेशन मिलता है तो वो एग्जेम्प्ट हो जाता है। तो मैं आपको बताऊं, जो भी अपन ये लेते हैं ना इनकम, इनकम का 15% करेंगे, 85% करेंगे, लेकिन ध्यान रखना इनकम लेते टाइम उस इनकम में डोनेशन भी आएगा, लेकिन कॉर्पस डोनेशन को छोड़ के। कॉर्पस डोनेशन आपके लिए पूरा एग्जेम्प्ट होता है, आपके लिए कॉर्पस डोनेशन है वो पूरा एग्जेम्प्ट होता है। तो देखो जो इनकम है उसमें से 15% स्टैंडर्ड डिडक्शन, 85% बचा, उसमें जितना अप्लाइड कर दिया वो आप लेस कर दो। तो देखो आपके लिए मैं बता दूं तीन इनकम एग्जेम्प्ट है। पहला तो आपको जो कॉर्पस डोनेशन मिलेगा वो पूरा एग्जेम्प्ट है, दूसरा 15% इनकम का है वो एग्जेम्प्ट है, और तीसरा जितना आपने अप्लाइड कर दिया वो एग्जेम्प्ट है। किसी और ट्रस्ट को डोनेशन दिया वो भी अप्लाइड माना जाएगा, लेकिन एक चीज समझना कि वो एज अ कॉर्पस डोनेशन नहीं होना चाहिए। किसी और ट्रस्ट को डोनेशन दिया वो अप्लाइड है, लेकिन एज अ कॉर्पस डोनेशन दिया तो वो आपका अप्लाइड में नहीं लिया जाएगा। अब एक और चीज समझना, अगर आप कोई असेट है, वो असेट को अप्लाइड में ले लेते हो तो क्वेश्चन ये आता है क्या उस पर डेप्रिसिएशन अलाउ होगा? आंसर is no. एक सेक्शन हुआ करती है 11 सबसेक्शन 6 और 6 में ये बोला हुआ है कि जब आप असेट की एक्चुअल कॉस्ट को अप्लाइड में ले लेते हो तो उस पर आपको डेप्रिसिएशन है, वो डेप्रिसिएशन अलाउ नहीं होगा, नहीं तो डबल डिडक्शन हो जाएगा। अब एक और चीज समझना है यहाँ पे आप लोग कि सर जो ट्रस्ट अप्लाइड करता है, ट्रस्ट जो खर्चे करता है वो सब लेस होते हैं, अप्लाइड में आते हैं। लेकिन एक चीज समझना, सेक्शन 40 ए का सब सेक्शन 3 और 3 ए यहाँ पे लगेगा। Means in a single day to a single person अगर 10,000 से ज्यादा का पेमेंट करते हैं कैश में तो वो डिसअलाउड हो जाएगा, वो अप्लाइड में नहीं आएगा। तो अगर 10,000 से ज्यादा का कैश में पेमेंट करते हैं in the single day to a single person तो वो अप्लाइड में नहीं आएगा। एक और चीज समझना, पहले अगर खर्चा मान लो अक्रूअल बेसिस पे ले लिया था और इस साल में उसका एक्चुअल पेमेंट कर रहे हैं और पेमेंट करते टाइम टेन, टेन थाउजेंड से ज्यादा का अगर आपने कैश में पेमेंट किया तो वो आपका डिसअलाउड हो जाएगा। वो मतलब कुल मिला के इस साल की वापस इनकम बन जाएगी, जो अपन सेक्शन 40 ए सब सेक्शन 3 ए में अपन पढ़ते हैं पीजीबीपी में, सेम वैसा का वैसा। एक और चीज समझना, जब भी ट्रस्ट पेमेंट करता है रेजिडेंट पर्सन को तो ट्रस्ट को टीडीएस काटना पड़ेगा। अगर ट्रस्ट ने टीडीएस नहीं काटा या फिर काटा बट गवर्नमेंट को जमा नहीं करवाया up to the due date of return filing, तो बेटा 30% खर्चा डिसअलाउड हो जाएगा। मींस यहाँ पे भी अप्लाइड में जो आप खर्चे लेते हो वो 30% डिसअलाउड हो जाएंगे अगर आपने टीडीएस नहीं काटा या फिर काटा बट गवर्नमेंट को जमा नहीं करवाया up to the due date of return filing. अब एक चीज समझना, मैंने क्या बोला, जो भी ट्रस्ट की इनकम होती है वो इनकम में से पहले 15% अलग कर दो और इनकम में से कॉर्पस को तो लो ही मत, कॉर्पस पूरा ही एग्जेम्प्ट हो जाता है। जो ट्रस्ट की इनकम होती है उसमें से आप 85% बैलेंस बचा, 85% में से जितना आपने अप्लाइड कर दिया वो आप लेस कर दो और जो अप्लाइड लेस करने के बाद जो भी बचेगा वो ट्रस्ट की इनकम होगी। अब एक बात समझो, कभी-कभी क्या होता है, अप्लाइड अगर 85% से कम है, जैसे I can take one example कि एक ट्रस्ट है, उस ट्रस्ट का इस साल में जो इनकम है वो इस साल में इनकम मान लो 20 लाख है, 20 लाख का इनकम है, इस 20 लाख की इनकम में से 15% है वो तो स्टैंडर्ड डिडक्शन आपने ले लिया और स्टैंडर्ड डिडक्शन 15% आपका 3 लाख हो गया और उधर बचा आपका 17 लाख। अब एक बात बताओ, ये जो 17 लाख है, सपोज इस साल आपने अप्लाइड किया वो 10 लाख किया, तो आपके पास ट्रस्ट की इनकम बच गई 7 लाख, आपके पास ट्रस्ट की इनकम बच गई 7 लाख। क्वेश्चन ये आता है क्या 7 लाख पे टैक्स भरना पड़ेगा? Answer is yes. क्या सर ऐसा कोई ऑप्शन है कि 7 लाख पे टैक्स ना भरे? Answer is yes. सबसे पहला ऑप्शन तो ये कि अगर मान लो आपका कोई इनकम आउटस्टैंडिंग है, बहुत बार ऐसा होता है कि ट्रस्ट अक्रूअल सिस्टम फॉलो करता है, तो आपका अगर कोई इनकम आउटस्टैंडिंग है लेकिन आपने इनकम में ले लिया है, अक्रूअल सिस्टम फॉलो कर रहे हो, आपका इनकम आउटस्टैंडिंग है बट आपने इनकम में ले लिया है अक्रूअल बेसिस पे, तो उसमें कुछ नहीं करना। यहां पे असेसिंग ऑफिसर को आप रिटर्न फाइलिंग की डेट से पहले पहले लिख के दे दो कि सर हम आपसे वादा करते हैं कि जिस ईयर में वो इनकम मिलेगा उस ईयर या उसके अगले साल एक बोनस ईयर मिलेगा, जिस ईयर में वो इनकम मिलेगा उस साल या उसके अगले साल हम उसको एक्चुअली अप्लाइड कर देंगे, तो इस साल वो आपका डीम टू बी अप्लाइड मान लिया जाएगा। जैसे I can take example, यहां पे जो 20 लाख का इनकम है ना, यहां पे जो 20 लाख का इनकम है, ये 20 लाख की इनकम में मान लो 4 लाख ऐसा है जो ट्रस्ट को मिला नहीं है, तो ट्रस्ट यहाँ पे ऑप्शन ले सकता है, ट्रस्ट जो है वो ट्रस्ट यहाँ पे ऑप्शन ले सकता है और ट्रस्ट ये बोल सकता है कि भैया इस 20 लाख में से 4 लाख हमको मिला नहीं है तो 4 लाख हम जिस ईयर में मिलेगा उस ईयर या उसके अगले साल अप्लाइड कर देंगे, तो इस साल वो डीम टू बी अप्लाइड मान लिया जाएगा। मींस यहाँ पे आप इस साल है वो 4 लाख रुपीस है वो 4 लाख आप लेस कर सकते हो, 4 लाख इस साल लेस हो जाएगा। अब एक और चीज समझना, लेकिन आपको रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट से पहले पहले ये लिख के देना पड़ेगा, आपको वादा करना पड़ेगा कि जिस ईयर में ये मिलेगा उस ईयर या उसके अगले साल हम इसको एक्चुअली अप्लाई कर लेंगे। अब एक बात बताओ, जिस ईयर में आपको वो मिलेगा उस ईयर या उसके अगले साल जिस ईयर एक्चुअल अप्लाइड करेंगे तो क्या उस ईयर के अप्लाइड में आएगा? आंसर is no, क्योंकि वो ऑलरेडी आप डीम टू बी अप्लाइड ले चुके हो तो उस ईयर के अप्लाइड में नहीं आएगा। अब एक और चीज समझना, एक और दूसरा ऑप्शन होता है कि कभी-कभी क्या होता है, आपको अगर मान लो मार्च के एंड में, मार्च मंथ में आपको बंपर डोनेशन मिल जाता है, मार्च मंथ में आपको बंपर डोनेशन मिल जाता है और उसकी वजह से आप 85% पूरा अप्लाइड नहीं कर पाते हो, तो आप एओ को लिख के दे सकते हो कि सर हम इसको अगले साल अप्लाइड कर देंगे। आपको कुछ नहीं करना, रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट से पहले पहले एओ को लिख के देना है कि हम इसको अगले साल अप्लाइड कर लेंगे, एनी अदर रीजन से इस साल नहीं कर पाए अप्लाइड, हम अगले साल अप्लाइड कर देंगे, तो कोई बात नहीं, इस साल वो डीम टू बी अप्लाइड मान लिया जाएगा, लेकिन अगले साल आपको अप्लाइड करना पड़ेगा। अब एक बात समझो, जब आप अगले साल अप्लाइड करते हो तो अगले साल के अप्लाइड में आएगा? आंसर is no, क्योंकि वो इस साल के डीम टू बी अप्लाइड में आप ऑलरेडी ले चुके हो करके। अब एक और चीज समझना सर, जो पहला वाला ऑप्शन आपने आउटस्टैंडिंग बताया था वो आपने को एक्चुअल अप्लाइड कब करना पड़ेगा? जिस ईयर में वो पैसा मिलेगा उस ईयर या उसके अगले साल। अगर आपने उसको अप्लाइड नहीं किया तो जिस ईयर में वो पैसा मिला उसके अगले साल की क्या बन जाएगी, वो इनकम बन जाएगी। और एनी अदर रीजन वाले में आपने क्या प्रॉमिस किया था कि अगले साल हम इसको अप्लाइड करेंगे, तो अगर अगले साल आपने इसको अप्लाइड नहीं किया तो अगले साल वो आपकी क्या बन जाएगी, इनकम बन जाएगी। जैसे 1920 में आपने ऑप्शन लिया और आपको 2021 में उसको अप्लाइड करना पड़ेगा, अगर आपने नहीं किया तो 2021 की वो क्या बन जाएगी, इनकम बन जाएगी। You got my point और not? Yes. अब एक और चीज समझना, ये जो दो दोनों ऑप्शन मैंने बताए वो ऑप्शन कहां दे रखे हैं, एक्सप्लेनेशन में दे रखे हैं। सेक्शन 11(1 की एक एक्सप्लेनेशन और एक्सप्लेनेशन में वो दे रखे हैं। अब एक ऑप्शन होता है जो सबसे ज्यादा मार्केट में यूज होता है, that is the 11(2 का ऑप्शन। अब एक चीज समझना, ये 11(2 का ऑप्शन क्या बोलता है पता है? अगर मान लो ट्रस्ट है, वो ट्रस्ट को इस साल जो भी डोनेशन मिला है, ट्रस्ट पैसे को एक्यूमुलेटेड करना चाहता है। मैनी टाइम ऐसा होता है कि अगर मंदिर बनाना है, मस्जिद बनानी है, गुरुद्वारा बनाना है, वो एक साल की इनकम से नहीं बनता, एक साल के डोनेशन से नहीं मिलता बनता। तो मैनी टाइम क्या होता है कि ट्रस्ट उसको एक्यूमुलेटेड करना चाहते हैं। तो क्वेश्चन ये आता है कि एक्यूमुलेटेड करना चाहते हैं तो क्या एक्यूमुलेटेड कर सकते हैं? आंसर is yes. एक 11(2 का ऑप्शन है, उसमें यह बोला है कि भैया चार कंडीशन सेटिस्फाइड होनी चाहिए। पहली कंडीशन यह है कि भैया आपको स्पेसिफिक पर्पज लिख के देना पड़ेगा एओ को कि आप कौन से पर्पज के लिए एक्यूमुलेटेड कर रहे हो। दूसरा, आपको स्पेसिफिक पीरियड लिख के देना पड़ेगा, लेकिन वो मैक्सिमम पीरियड पांच साल का हो सकता है। कितने साल का हो सकता है? पांच साल का। तीसरी कंडीशन कि जो भी आप एक्यूमुलेटेड कर रहे हो 11(2 में, वो आपको स्पेसिफाइड मोड जो 11(5 के होते हैं सेफ इन्वेस्टमेंट में डालना पड़ेगा। और चौथी कंडीशन, वो वाला पैसा आप और किसी ट्रस्ट को डोनेट नहीं कर सकते। तो मैंने क्या बोला, चार कंडीशन बेसिकली।
अगर ये चार कंडीशन सेटिस्फाइड होती है तो आप पैसे को एक्यूमुलेटेड कर सकते हो, इस साल वो डीम टू बी अप्लाइड मान लिया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। चार कंडीशन क्या? पहली कंडीशन आपको स्पेसिफिक पर्पस बताना पड़ेगा, स्पेसिफिक पीरियड बताना पड़ेगा, but maximum period five years हो सकता है। क्या चार साल का पीरियड हो सकता है? आंसर is yes. तीन साल का हो सकता है? आंसर is yes. सात साल हो सकता है? आंसर is no. सात साल का नहीं हो सकता, बट मैक्सिमम फाइव ईयर्स का पीरियड हो सकता है। ठीक है, तो मैंने क्या बोला, स्पेसिफिक पर्पस बताना पड़ेगा, स्पेसिफिक पीरियड बताना पड़ेगा, और उसके बाद वो वाला पैसा किसी और को आप डोनेट नहीं कर सकते। और चौथी कंडीशन ये कि भैया वो पैसे को इलेवन फाइव के जो सेफ इन्वेस्टमेंट है उसमें आपको पैसा डालना पड़ेगा। अगर ये कंडीशन सेटिस्फाइड होती है तो इस साल आप उसका डिडक्शन ले सकते हो, लेकिन वो पैसा आप कब तक यूज करना पड़ेगा मैं बताऊं, वो स्पेसिफिक पर्पस के लिए आपको यूज करना पड़ेगा जितने साल के लिए आपने एक्यूमुलेटेड किया है और प्लस वन बोनस ईयर मिलेगा। जैसे आपने 1920 में फाइव इयर्स के लिए एक्यूमुलेटेड किया तो फाइव इयर्स अगले साल से काउंट होंगे, that is fifteen, sorry five year जो काउंट होंगे। 1920 में आपने एक्यूमुलेटेड किया तो प्रीवियस ईयर 2021 से फाइव इयर्स काउंट होंगे। तो बेटा जो फाइव इयर्स और उसके साल एक बोनस ईयर, उसके बाद एक बोनस ईयर और मिलेगा, उसके बाद एक बोनस ईयर और मिलेगा, वो बोनस ईयर तक आपको उसको एक्चुअली अप्लाइड करना पड़ेगा। तो जैसे आपने फाइव इयर्स के लिए एक्यूमुलेटेड किया है तो आपको सिक्स ईयर में उसको अप्लाइड करना पड़ेगा, सिक्स ईयर तक आपको अप्लाइड करना पड़ेगा। अगर आपने थ्री इयर्स के लिए एक्यूमुलेटेड किया है तो you will get the four years और फोर इयर्स में आपको उसको एक्चुअली अप्लाइड करना पड़ेगा। अब एक चीज समझना, सबसे पहला सेक्शन इलेवन थ्री ये बोलता है कि वायलेशन हो जाता है। अगर इलेवन टू का वायलेशन कब हो सकता है? चार केसेस में। पहला, अगर उसको किसी अदर पर्पज के लिए आपने यूज कर दिया, अगर आपने किसी गलत पर्पज के लिए यूज किया तो जिस ईयर में आपने यूज किया वापस आपकी क्या बन जाएगी, वो इनकम बन जाएगी। दूसरा, अगर आपने उसको specific time plus one bonus year जो मिला था उसमें आपने उसको अप्लाइड नहीं किया, उसको यूज नहीं किया स्पेसिफिक पर्पज के लिए, तो जो प्लस वन जो बोनस ईयर मिल रहा है ना उस ईयर में वो आपकी क्या बन जाएगी, इनकम बन जाएगी। मतलब आपने फाइव ईयर्स के लिए एक्यूमुलेटेड किया था तो आपको सिक्स ईयर्स तक उसको यूज करना है। अगर सिक्स ईयर में तक आपने यूज नहीं किया तो सिक्स ईयर की वो क्या बन जाएगी, आपकी इनकम बन जाएगी। तीसरा पॉइंट ये बोलता है कि भैया अगर मान लो उस पैसे को आपने किसी को डोनेट कर दिया, वो जो पैसा है वो पैसे को आपने किसी को डोनेट किया, दूसरे ट्रस्ट को डोनेट कर दिया, तो जिस ईयर में डोनेट किया उस ईयर में वो आपकी इनकम बन जाएगी। और बेटा एक पॉइंट ये बोलता है कि अगर उस पैसे में को इलेवन फाइव के मोड्स में नहीं रखा, आपने कहीं वायलेशन कर दिया, इलेवन फाइव को छोड़ के किसी मोड में डाल दिया, तो उस जिस ईयर में आपने इलेवन फाइव को छोड़ के किसी मोड में डाला उस ईयर में वो आपकी क्या बन जाएगी, इनकम बन जाएगी। अब एक और चीज समझना, एक सेक्शन थर्टीन नाइन ये बोलती है कि अगर आपको इलेवन टू का एग्जेम्पशन चाहिए, अगर आपको इलेवन टू का एग्जेम्पशन चाहिए तो आपको दो कंडीशन सेटिस्फाइड करनी पड़ेगी। पहली कंडीशन तो ये, पहली कंडीशन तो ये कि भैया आपको रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट से पहले पहले लिख के देना पड़ेगा। जो भी असेसिंग ऑफिसर है ना, उस असेसिंग ऑफिसर को आपको रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट से पहले पहले लिख के देना पड़ेगा। जो रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट है उससे पहले पहले आपको एओ को लिख के देना पड़ेगा। और दूसरी कंडीशन यह है कि उस साल का रिटर्न भी आपको टाइम पे फाइल करना पड़ेगा।
अगर 11 टू का एग्जेम्पशन चाहिए तो आपको दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड करनी पड़ेगी। पहली कंडीशन तो आपको एओ को लिख के देना पड़ेगा up to the due date of return filing, और उस साल का रिटर्न भी आपको टाइम पे फाइल करना पड़ेगा। अगर दोनों में से अगर एक भी गलती हुई तो उस साल आपको 11 टू का एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। उसके बाद नेक्स्ट सेक्शन ये आता है 11 फोर और फोर ए कि सर अगर कोई ट्रस्ट है वो अगर बिजनेस और प्रोफेशन करता है, मतलब कोई बिजनेस एक्टिविटी करता है, तो क्या बिजनेस पे भी 11 ट्वेल्व का एग्जेम्पशन मिलेगा क्या? जो बिजनेस होता है वो बिजनेस का इनकम भी 85% और 15% और वो सब अप्लाइड और वो सब होगा क्या? आंसर is yes. अगर जो ट्रस्ट बिजनेस कर रहा है वो business incidental to attainment of the main objective of trust है, जो ट्रस्ट का जो ऑब्जेक्टिव है उसके इंसिडेंटल अगर बिजनेस है तो वो बिजनेस की इनकम पे भी एग्जेम्पशन मिल जाएगा। लेकिन ध्यान रखना वो बिजनेस से रिलेटेड उनको books of account separately maintain करनी पड़ेगी, ठीक है, बुक्स ऑफ अकाउंट्स है वो सेपरेटली मेंटेन करनी पड़ेगी। Incidental to attainment of the main objective of trust वाला बिजनेस है उस पर एग्जेम्पशन मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। जो भी बिजनेस का इनकम आएगा वो बिजनेस की इनकम को फिर 15% और 85% करेंगे और 85% में से जो भी अप्लाइड करते हो चैरिटेबल रिलीजियस पर्पस के लिए वो लेस हो जाएगा। अब एक और चीज समझना, अगर असेसिंग ऑफिसर ने बिजनेस की इनकम निकालते टाइम अगर बिजनेस की इनकम को बढ़ा दिया, जैसे मान लो I can take one example, ISKCON temple वाले हैं वो बुक्स का बिजनेस करते हैं। अब एक बात समझना, उन्होंने क्या किया, बुक्स की बिजनेस की जो इनकम आ रही थी वो 50 लाख थी, उस पर एग्जेम्पशन ले लिया। बट एओ ने क्या किया, जब उसकी इनकम देख रहा था तो एओ ने उसकी इनकम को बढ़ा दिया, मतलब 50 लाख से 70 लाख कर दिया एओ ने। तो जितनी इनकम बढ़ाई ना उसके सामने आप कोई भी एग्जेम्पशन नहीं ले सकते। मीन्स जितनी इनकम बढ़ाई, जैसे 50 लाख उन्होंने इनकम बताई थी जो इस्कॉन टेम्पल की गीता की बुक्स का बिजनेस था उसका 50 लाख इनकम था, एओ ने उसको 70 कर दिया, तो बेटा 20 लाख पे ट्रस्ट को टैक्स भरना पड़ेगा। ये 20 लाख ये माना जाएगा कि ये 20 लाख आपने चैरिटेबल रिलीजियस पर्पस के लिए यूज नहीं किया है और ये 20 लाख है वो आपके लिए टैक्सेबल इनकम बन जाएगी। अब एक और चीज समझना, सेक्शन 11(7, 11(7 ये बोलता है कि अगर कोई भी चैरिटेबल ट्रस्ट और रिलीजियस ट्रस्ट है वो अगर 11-12 का एग्जेम्पशन लेते हैं तो इनको 10 की सीरीज की कोई एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी। जो 10 की सीरीज मतलब जैसे डिविडेंड एग्जेम्प्ट होता है या यूटीआई म्यूचुअल फंड से जो इनकम होती है वो 1035 में एग्जेम्प्ट होती है, तो ये सब 10 की सीरीज की कोई एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी अगर ट्रस्ट 11-12 का एग्जेम्पशन लेता है। लेकिन इसके दो एक्सेप्शन है, 10-1 मिलेगा और 1023 सी मिलेगा। 10-1 का मतलब होता है एग्रीकल्चर इनकम, तो अगर कोई ट्रस्ट है वो एग्रीकल्चर एक्टिविटी भी करता है तो एग्रीकल्चर एक्टिविटी पे सीधा 10-1 में एग्जेम्पशन लेगा और बाकी वाली इनकम है उस पर 11-12 में एग्जेम्पशन लेगा। लेकिन ये 1034 या 1035 वगैरह की एग्जेम्पशन नहीं ले सकते। तो मैं आपको यह बोलूं कि अगर कोई ट्रस्ट है वो 11-12 का एग्जेम्पशन लेता है तो 10 की सीरीज की कोई एग्जेम्पशन नहीं ले सकता, लेकिन इसके दो एक्सेप्शन होंगे। इसके दो एक्सेप्शन होंगे। पहला एक्सेप्शन तो कौन सा पता है? पहला एक्सेप्शन तो यहां पे कौन सा पता है? पहला एक्सेप्शन तो आपका 10-1 और दूसरा तुम्हारा 1023 सी। ये 1023 सी किसको मिलता है? जो भी कॉलेज यूनिवर्सिटीज रहती है, जो कॉलेज यूनिवर्सिटीज रहती है उनकी इनकम 1023 सी में एग्जेम्प्ट होती है, तो 1023 सी और 10-1 वो ले सकता है अलॉन्ग विद द 11-12। तो वो क्या करेगा कि अगर मान लो एग्रीकल्चर इनकम है या यूनिवर्सिटी कॉलेज का इनकम है उस पर 1023 सी 10-1 ले लेगा और बाकी वाली इनकम पे 11-12 लेगा, बट बाकी 10 की सीरीज की कोई भी एग्जेम्पशन है वो नहीं ले सकता। उसके बाद एक सेक्शन होती है ट्वेल्व ए। ट्वेल्व ए ये बोलती है कि भैया एक बात बताओ, ट्रस्ट जो है वो 11 12 का एग्जेम्पशन तभी ले सकता है जब दो कंडीशन सेटिस्फाइड होनी चाहिए। पहली कंडीशन तो ट्रस्ट रजिस्टर्ड होना चाहिए ट्वेल्व डबल ए में, ट्रस्ट रजिस्टर्ड होना चाहिए ट्वेल्व डबल ए में, और दूसरी कंडीशन यह है कि ट्रस्ट की इनकम एग्जेम्पशन लेने से पहले वाली अगर बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा है तो ट्रस्ट को अपना ऑडिट करवाना पड़ेगा। तो पहली कंडीशन तो ट्रस्ट रजिस्टर्ड होना चाहिए ट्वेल्व डबल ए में, और दूसरा अगर ट्रस्ट की इनकम एग्जेम्पशन लेने से पहले वाली बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा है तो उस केस में उनको अपनी ऑडिट करवानी पड़ेगी। एक और बात बताओ, ट्रस्ट को एग्जेम्पशन कौन से ईयर से मिलेगी? जिस ईयर में उन्होंने रजिस्ट्रेशन के लिए एप्लीकेशन डाला उस ईयर से, या जिस ईयर में रजिस्टर्ड हुआ उस ईयर से? राइट आंसर is जिस ईयर में एप्लीकेशन डाला उस ईयर से। जैसे मान लो यहाँ फेब 2020 में एप्लीकेशन डाला, ट्रस्ट रजिस्टर्ड हुआ जून 2020 में जाके, तो भी एग्जेम्पशन 1920 प्रीवियस ईयर से मिल जाएगी, because जिस ईयर में आप एप्लीकेशन करते हो उस ईयर से आपको एग्जेम्पशन मिल जाती है। So exemption is available from the year in which application is made. So suppose application is made in previous year 1920, in that case your exemption is allowed from previous year 1920। 1920 से आपको एग्जेम्पशन है वो एग्जेम्पशन मिल जाएगी। अब एक और चीज समझना है यहाँ पे, 1920 से आपको एग्जेम्पशन है वो एग्जेम्पशन मिल जाएगी। अब यहाँ पे एक और चीज समझने की कोशिश करना बेटा, all people please pay attention, एक और चीज समझने की कोशिश करना। मैंने क्या बोला कि भैया जिस ईयर में एप्लीकेशन करते हो उस ईयर से एग्जेम्पशन मिलती है, क्या उसके पहले वाले ईयर्स पे एग्जेम्पशन मिलेगी? आंसर is no. जैसे I can take example, मेरा एक ट्रस्ट है जिसका नाम है वेव क्रिएटर्स, और ये वेव क्रिएटर्स ट्रस्ट हमारा 10 साल से क्रिएटेड है, लेकिन हमने उसका ट्वेल्व डबल ए का रजिस्ट्रेशन के मान लो आज करवाया, आज एप्लीकेशन किया और 2 4 10 दिन में मान लो रजिस्टर्ड हो गया, आज रजिस्टर्ड हो गया, तो क्या पुराने वाले जो ईयर्स है उन ईयर्स के लिए एग्जेम्पशन मिलेगी? आंसर is नहीं मिलेगी। लेकिन एक चीज समझना, अगर मान लो जिस दिन ट्रस्ट रजिस्टर्ड होता है, जिस दिन ट्रस्ट रजिस्टर्ड होता है उस दिन तुम्हारे पुराने असेसमेंट पेंडिंग है, जिस दिन ट्रस्ट रजिस्टर्ड होता है उस दिन तुम्हारे पुराने असेसमेंट पेंडिंग है, और पुराने ईयर्स में भी एक्टिविटी और ऑब्जेक्टिव ट्रस्ट का सेम था जिसके बेसिस पे आज रजिस्ट्रेशन हुआ है। मींस भैया एक बात बताओ, जिस दिन ट्रस्ट रजिस्टर्ड हुआ उस दिन तुम्हारे पुराने कोई असेसमेंट पेंडिंग है, एंड भैया जिस दिन रजिस्टर्ड हुआ उस दिन जो उसके ऑब्जेक्टिव एक्टिविटी है पहले भी वही ऑब्जेक्टिव एक्टिविटी थे, तो जो भी पेंडिंग असेसमेंट है उन ईयर्स के लिए असेसिंग ऑफिसर आपको एग्जेम्पशन दे देगा। मींस पुराने वाले ईयर्स के लिए भी आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगी जिसके असेसमेंट पेंडिंग है on the date on which trust was registered and your objective and activity were similar on the basis of which आज जो आपका रजिस्ट्रेशन हुआ है। अब एक और चीज समझना, अगर कोई ट्रस्ट पहले रजिस्टर्ड नहीं था तो क्या उसके बेसिस पे 147 हो सकता है क्या? क्या 147 में आपका केस खोल सकते हैं? क्या ट्रस्ट रजिस्टर्ड नहीं था उसको रीजन टू बिलीव माना जा सकता है क्या? आंसर is no, नहीं माना जाएगा। तो यहाँ पे क्या लिखा है कि merely trust was not registered, उसको आप रीजन टू बिलीव नहीं मान सकते 147 इन्वोक करने के लिए। लेकिन मैंने आपको जो दो चीजें बताई ना, एक तो 147 नहीं हो सकता, ट्रस्ट रजिस्टर्ड नहीं था, एंड दूसरा मैंने आपको क्या बोला कि भैया पुराने वाले ईयर्स के लिए भी आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगी। ये दोनों प्रोविजन नहीं लगेंगे। कब? अगर मान लो ट्रस्ट ने पहले रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई किया था बट एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गई थी, या फिर पहले ट्रस्ट रजिस्टर्ड था लेकिन उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया। तो ये दो केस में, ये जो मैं बताऊँ दो केस में, दो केस कौन से? या तो पहले रजिस्टर्ड था, रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया, या पहले एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन के लिए किया था बट सीआईटी ने एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया। इन दो केसेस में क्या होता है कि भैया वो दो बेनिफिट आपको नहीं मिलेंगे। कौन से दो बेनिफिट? पुराने वाले ईयर्स के लिए एग्जेम्पशन मिलना एंड 147 को बेस नहीं बनना, रीजन टू बिलीव नहीं मानना 147 के लिए नॉन रजिस्ट्रेशन, ये दोनों बेनिफिट आपको नहीं मिलेंगे। उसके बाद एक और चीज समझना आप लोग, ट्वेल्व डबल ए सेक्शन ये बोलती है कि रजिस्ट्रेशन का प्रोसीजर क्या होता है। एक जो ट्रस्ट है उसको रजिस्ट्रेशन करवाना है तो रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस, प्रोसीजर क्या होता है। सबसे पहले आपको सीआईटी को एप्लीकेशन करनी पड़ती है। जो कमिश्नर ऑफ इनकम टैक्स होता है उसको आपको एप्लीकेशन करनी पड़ती है। कमिश्नर क्या करेगा, अपने आप को पहले सेटिस्फाइड करेगा आपके ट्रस्ट का ऑब्जेक्टिव सही है या नहीं है, आपकी जो एक्टिविटी है वो जेन्युइन है या नहीं है। तो जेन्युइननेस ऑफ एक्टिविटी और ऑब्जेक्टिव के बारे में वो अपने आप को सेटिस्फाइड करेगा। इस बार से इन्होंने एक और अमेंडमेंट किया कि उसको वो भी देखना पड़ेगा कि आप जो अदर लॉ को कंप्लाई कर रहे हो नहीं। मान लो ट्रस्ट पे जो दूसरे लॉ लगते हैं जैसे जीएसटी लॉ या मान लो दूसरे लॉ लगते हैं, वो दूसरे लॉ को वो ट्रस्ट कंप्लाई कर रहा है नहीं, अगर वो सब कंप्लाई कर रहा है अपने आप को सेटिस्फाइड करेगा और उसके बाद उसको रजिस्ट्रेशन देगा। अब सीआईटी के पास पावर है कि सीआईटी रजिस्ट्रेशन दे भी सकता है, रजिस्ट्रेशन रिजेक्ट भी कर सकता है, लेकिन उसको ऑर्डर पास करना पड़ेगा रजिस्टर्ड करने का या रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन को रिजेक्ट करने का। सर ये कब तक करना पड़ेगा, इसका कोई टाइम लिमिट है? देखो इसका टाइम लिमिट है, like CIT appeal has to pass the order for registration or refusing the registration within 6 months from the end of the month in which application was made. मतलब भैया जिस महीने में आपने एप्लीकेशन किया था उस महीने के एंड से 6 महीने के अंदर अंदर आइदर भैया रजिस्टर्ड करना पड़ेगा या फिर रिफ्यूज करना पड़ेगा, आइदर रजिस्टर्ड करना पड़ेगा या रिफ्यूज करना पड़ेगा। लेकिन एक चीज समझना, अगर मान लो रजिस्ट्रेशन दे दिया बट आगे जाके सीआईटी को पता चलता है कि ट्रस्ट की एक्टिविटी जेन्युइन नहीं है, या जो ट्रस्ट है वो ट्रस्ट एक्टिविटी कर रहा है वो अपने ऑब्जेक्टिव के हिसाब से नहीं कर रहा, या ट्रस्ट किसी और अदर लॉ को कंप्लाई नहीं कर रहा है, तो उस केस में सीआईटी के पास ये पावर होता है कि सीआईटी चाहे तो अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देके और ट्रस्ट का रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर सकता है। क्या कर सकता है? ट्रस्ट का रजिस्ट्रेशन है वो कैंसिल कर सकता है, ये सीआईटी के पास में पावर होता है करके, ठीक है। अब एक और चीज समझना है यहाँ पे, मैंने आपको बोला ट्रस्ट का रजिस्ट्रेशन 6 महीने में होना चाहिए। अगर 6 महीने में सीआईटी ने अपना ऑर्डर पास नहीं किया रजिस्ट्रेशन या रिफ्यूज द रजिस्ट्रेशन, तो उस केस में trust deem to be registered माना जाएगा। क्या माना जाएगा? डीम टू बी रजिस्टर्ड है वो माना जाएगा। अब एक और चीज समझना, ट्रस्ट अपने ऑब्जेक्टिव में अगर कुछ चेंज करता है, ट्रस्ट है वो अपने ऑब्जेक्टिव में कुछ चेंज करता है, तो उस ट्रस्ट को क्या करना पड़ेगा पता है? विद इन थर्टी डेज, जिस दिन उन्होंने मॉडिफिकेशन चेंज किया 30 दिन के अंदर अंदर उनको क्या करना पड़ेगा? फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। अब नेक्स्ट सेक्शन पे चलते हैं, that is the section 13। अब एक बात समझना, एक सेक्शन हुआ करती है थर्टीन वन। थर्टीन वन ये बोलती है क्या चार केस ऐसे हैं जिसके केस में क्या होगा कि आपके ट्रस्ट को इलेवन ट्वेल्व का एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा और ट्रस्ट की इनकम एमएमआर से टैक्सेबल हो जाएगी। कितने केस? चार केस। कौन कौन से? सबसे पहले अगर जो भी ट्रस्ट है वो तुम्हारे प्राइवेट रिलीजियस पर्पस के लिए, अगर आप मान लो आपने ऐसा कोई मंदिर वाला ट्रस्ट बनाया जिसमें आप बोलते हो आप और आपके घर वाले ही दर्शन कर पाएंगे और कोई नहीं कर पाएगा, it is called private religious purpose, तो उस केस में वो ट्रस्ट को इलेवन ट्वेल्व का एग्जेम्पशन विड्रॉ हो जाएगा, उसको एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। दूसरा, अगर कोई भी ट्रस्ट है वो ट्रस्ट किसी स्पेसिफिक कास्ट कम्युनिटी रिलीजन के लिए है, अगर कोई भी मान लो ऐसा ट्रस्ट है जो स्पेसिफिक कास्ट कम्युनिटी या रिलीजन के लिए, हिंदू के लिए, मुस्लिम के लिए वगैरह, या फिर स्पेसिफिक कास्ट के लिए अगर कोई भी ट्रस्ट बनाया जाता है तो उसको इलेवन ट्वेल्व का एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। अब एक और चीज समझना, लेकिन अगर कोई भी ट्रस्ट है वो किसी विडोज के लिए बनाया जाता है, गर्ल्स के लिए बनाया जाता है, गर्ल चाइल्ड के लिए बनाया जाता है, या फिर पत्नी से परेशान पति लोगों के लिए बनाया जाता है, तो उस केस में ये स्पेसिफिक कास्ट कम्युनिटी रिलीजन नहीं माना जाएगा। उसके बाद में एक और चीज समझना, अगर ट्रस्ट का पैसा या ट्रस्ट का असेट है वो ट्रस्टी वगैरह के लिए यूज किया तो उस केस में ट्रस्ट की एग्जेम्पशन विड्रॉ हो जाएगी। ट्रस्टी का मतलब यहाँ पे मैं बता दूँ, ट्रस्ट के रिलेटिव के लिए यूज नहीं होना चाहिए। देखो ट्रस्ट का जो भी पैसा है या ट्रस्ट की जो असेट है वो ट्रस्ट के रिलेटिव के लिए अनड्यू एडवांटेज नहीं मिलना चाहिए, मतलब गलत एडवांटेज नहीं मिलना चाहिए। अगर गलत एडवांस एडवांटेज मिलता है तो ट्रस्ट की एग्जेम्पशन विड्रॉ हो जाएगी करके, ठीक है। जितना नॉर्मल दूसरे लोगों को मिलता है उतना मिलना चाहिए, अदरवाइज अगर मान लो ज्यादा मिला करके, ठीक है, जैसे मान लो एक ट्रस्ट है, वो ट्रस्ट क्या करता है कि अपना हॉल है वो लोगों को शादी पे भाड़े पे देता है, उसमें four lakh rupees per day का रेंट लेता है, लेकिन मैं ट्रस्टी था, मेरे को भाड़े पे दिया और मेरे से एक रुपया भी नहीं लिया, तो यहाँ पे मेरे को गलत फायदा पहुँचाया गया, तो उस केस में ट्रस्ट की एग्जेम्पशन विड्रॉ हो जाएगी। लेकिन आप मुझे बोलोगे ट्रस्ट के रिलेटिव कौन कौन होते हैं, तो ट्रस्ट का पहला रिलेटिव फाउंडर या ऑथर, दूसरा सब्सटेंशियल कंट्रीब्यूटर। सब्सटेंशियल कंट्रीब्यूटर मतलब जिसने ट्रस्ट को फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा का डोनेशन दिया है in previous year, that is called substantial contributor. तीसरा अगर फाउंडर, ऑथर या सब्सटेंशियल कंट्रीब्यूटर जो है, फाउंडर, ऑथर या सब्सटेंशियल कंट्रीब्यूटर है, वो अगर कोई एचयूएफ है तो वो एचयूएफ के जो भी मेंबर्स रहेंगे वो मेंबर्स भी क्या माने जाएँगे, रिलेटिव माने जाएँगे। तो देखो मैंने क्या बोला, सबसे पहला ऑथर और फाउंडर, दूसरा सब्सटेंशियल कंट्रीब्यूटर जिसने फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा का डोनेशन दिया है। अब एक बात समझना, ऑथर, फाउंडर या सब्सटेंशियल कंट्रीब्यूटर जो है वो अगर तुम्हारा एचयूएफ है तो एचयूएफ के मेंबर भी ट्रस्ट के रिलेटिव है। उसके बाद जो ट्रस्टी मैनेजर किसी भी नाम से जाना जाता है वो भी ट्रस्ट का रिलेटिव है। और जो ऊपर जितने भी लोग देखे अपन ने, ट्रस्ट, ट्रस्टी है, फाउंडर है, ऑथर है, सब्सटेंशियल कंट्रीब्यूटर, उनके जो रिलेटिव है वो भी ट्रस्ट के रिलेटिव माने जाएँगे। और ऊपर जितने भी लोगों की बात की, अगर किसी कंसर्न में उनका सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है तो उस केस में अगर उनका सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है तो वो कंसर्न भी रिलेटिव माना जाएगा। इनको अगर कोई भी गलत फायदा पहुँचाया जाता है ट्रस्ट से तो इनकी ट्रस्ट की एग्जेम्पशन विड्रॉ हो जाएगी, ट्रस्ट को कोई भी एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी। चौथा पॉइंट ये बोलता है कि ट्रस्ट का जितना भी पैसा है वो इलेवन फाइव के मोड में जमा होना चाहिए। ट्रस्ट जो है वो ट्रस्ट का जितना भी पैसा है वो इलेवन फाइव के मोड में जमा होना चाहिए। अगर ट्रस्ट का पैसा इलेवन फाइव को छोड़ के कहीं पे डाला जाता है तो ट्रस्ट की एग्जेम्पशन है वो ट्रस्ट की एग्जेम्पशन विड्रॉ हो जाएगी। अब एक बात बताओ, मैंने आपको क्या बोला कि ट्रस्ट जो है वो अगर मान लो ये ट्रस्टी वगैरह जो रिलेटिव है ट्रस्ट के, इनको कुछ भी गलत फायदा उठाता है, कोई गलत सर्विस मतलब जो सर्विस दे रहा है उसके लिए कंसिडरेशन एडिक्वेट, एडिक्वेट जो एडिक्वेट कंसिडरेशन वगैरह है वो नहीं ले रहा, तो उस केस में ट्रस्ट की एग्जेम्पशन विड्रॉ हो जाएगी। लेकिन इसका एक एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन यह है कि अगर मान लो ट्रस्ट मेडिकल ट्रस्ट है या फिर एजुकेशनल ट्रस्ट है, मींस हॉस्पिटल या स्कूल है, और हॉस्पिटल स्कूल ने अगर मान लो मेडिकल या एजुकेशनल फैसिलिटी इन लोगों को दी, ट्रस्टी वगैरह फाउंडर ऑथर को वगैरह, तो उस केस में ट्रस्ट की एग्जेम्पशन विड्रॉ नहीं होगी। तो मैंने क्या बोला, एजुकेशनल ट्रस्ट है या मेडिकल ट्रस्ट है और उसने मेडिकल और एजुकेशनल फैसिलिटी, जो मेडिकल है और एजुकेशनल फैसिलिटी वो अगर ट्रस्टी वगैरह इन लोगों को दी तो उस केस में ट्रस्ट की एग्जेम्पशन विड्रॉ नहीं होगी। लेकिन एक चीज समझना, जितने का बेनिफिट दिया, जितने की फैसिलिटी दी, वो ट्रस्ट के लिए क्या मानी जाएगी पता है? जितने का बेनिफिट, जितने की फैसिलिटी दी, वो ट्रस्ट के लिए इनकम मानी जाएगी। जैसे I can take example, एक हॉस्पिटल है ट्रस्ट का, वो दूसरों का ऑपरेशन करता है, उसके लिए थ्री लाख चार्ज करता है। उसने ट्रस्टी का ऑपरेशन किया, कुछ भी चार्ज नहीं किया, तो जो उसको सर्विस दी उसका मार्केट वैल्यू थ्री लाख है, तो थ्री लाख है वो ट्रस्ट की इनकम है, वो इनकम मानी जाएगी। अब एक चीज समझना, ट्रस्ट है वो अगर कोई कैपिटल असेट को बेचता है और अगर दूसरा कैपिटल असेट खरीद लेता है तो उस केस में जो कैपिटल गेन है वो भी एग्जेम्प्ट हो जाएगा। अगर एक कैपिटल असेट को बेचता है पुरानी असेट को और नई असेट खरीदता है तो उस केस में कैपिटल गेन भी एग्जेम्प्ट हो सकता है, एग्जेम्प्ट हो जाएगा। लेकिन कितना एग्जेम्प्ट होगा पता है? अगर नेट कंसिडरेशन पूरा यूटिलाइज कर दिया, जो पुरानी असेट को बेचने पर जो नेट कंसिडरेशन था वो नेट कंसिडरेशन अगर पूरा यूटिलाइज कर दिया तो कैपिटल गेन पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। लेकिन अगर नेट कंसिडरेशन आपने पार्टली यूटिलाइज किया तो कैपिटल गेन एग्जेम्प्ट कितना होगा पता है? Cost of new asset minus cost of old asset. जो cost of new asset minus cost of old asset है, जितना बचेगा उतना कैपिटल गेन है वो आपका एग्जेम्प्ट हो जाएगा। उससे रिलेटेड कंपाइलर में एक क्वेश्चन है, आप क्वेश्चन देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। अब उसके बाद क्वेश्चन आता है एनोनिमस डोनेशन। एनोनिमस डोनेशन का मतलब अज्ञात दान, या हिंदी में जिसको अपन गुप्त दान बोलते हैं, ठीक है। तो जो गुप्त दान है या अज्ञात दान है उसको बोला जाता है anonymous donation. Sir anonymous donation के केस में क्या होता है तो मैं बता दूँ, देखो एनोनिमस डोनेशन है वो थर्टी परसेंट से टैक्सेबल होता है। एनोनिमस डोनेशन है वो थर्टी परसेंट से टैक्सेबल हो जाता है। लेकिन एक चीज समझना, पूरा एनोनिमस डोनेशन थर्टी परसेंट से टैक्सेबल नहीं होता। क्या होता है, पहले एनोनिमस डोनेशन रिसीव्ड जो हुआ है वो ले लो और उसमें से आप लेस करोगे। क्या लेस करोगे पता है? या तो तुम्हारा five percent of total donation, but यहां पे एक चीज समझना, five percent of total donation लेते टाइम यहां टोटल डोनेशन में आपको ऑल डोनेशन लेना है, corpus, anonymous, non anonymous, government grant वगैरह है वो भी इसमें आ जाएगा। इंस्टीट्यूट ने क्वेश्चन दिया था उसमें गवर्नमेंट ग्रांट को टोटल डोनेशन में नहीं लिया था, बट उसको लेना चाहिए because अगर आप ट्रस्ट का रिटर्न देखोगे तो उस रिटर्न में वो भी इंक्लूड किया हुआ है, तो आपको टोटल डोनेशन में गवर्नमेंट ग्रांट भी लेना है। तो मैंने बोला टोटल डोनेशन का फाइव परसेंट और one lakh, whichever is higher जो आता है, फाइव परसेंट ऑफ टोटल डोनेशन और वन लाख, which ever जो हायर आता है वो हायर वाला अमाउंट जो है वो आप क्या करोगे, एनोनिमस डोनेशन जितना रिसीव हुआ उसमें से लेस कर दोगे और जो भी बचेगा एनोनिमस डोनेशन वो एनोनिमस डोनेशन आपको थर्टी परसेंट से टैक्सेबल होगा। और जितना लेस हो जाता है ना यहाँ पे, जितना ये लेस होता है ना फाइव परसेंट और वन लाख, ये वापस तुम्हारा जो नॉर्मल कंप्यूटेशन इलेवन ट्वेल्व का होता है उसमें वापस ऐड हो जाता है, ठीक है। आप एक दो क्वेश्चन देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। अब एक और चीज समझना, मैंने आपको बोला एनोनिमस डोनेशन थर्टी परसेंट से टैक्सेबल होता है अंडर सेक्शन वन वन फाइव बीबीसी, लेकिन इसमें एक चीज समझना आप लोग, इसमें एक चीज समझना आप लोग, एक चीज समझना यहां पे क्या लाइक ये एनोनिमस डोनेशन थर्टी परसेंट से टैक्सेबल होता है, ये सिर्फ चैरिटेबल ट्रस्ट के लिए होगा। अगर रिलीजियस ट्रस्ट है, मंदिर मस्जिद वाले हैं, तो उस पर वन वन फाइव बीबीसी नहीं लगेगा। जो रिलीजियस ट्रस्ट होता है उनका एनोनिमस डोनेशन इलेवन ट्वेल्व में ही जाएगा, लेकिन अगर चैरिटेबल ट्रस्ट है तो उनका एनोनिमस डोनेशन है वो वन वन फाइव बीबीसी में आएगा। लेकिन आप मुझे बोलोगे अगर ट्रस्ट चैरिटेबल रिलीजियस दोनों तो है, तो अगर मंदिर भी है उसका स्कूल भी है, तो उस केस में क्या होगा? तो यहां पे लॉ मेकर्स ये बोलते हैं कि अगर जो भी educational institution that is school और हॉस्पिटल, जो स्कूल और हॉस्पिटल के टूवर्ड्स जो एनोनिमस डोनेशन मिला, जो स्कूल और हॉस्पिटल के टूवर्ड्स जो एनोनिमस डोनेशन मिला है करके, ठीक है, उस पे 115 बीबीसी लगेगा, बट बाकी वाला जो भी मंदिर के टूवर्ड्स वगैरह जो एनोनिमस डोनेशन मिला है उस पे 115 बीबीसी नहीं लगेगा, वो 11 12 में ही जाएगा। तो मैंने क्या बोला, देखो बेटा, एनोनिमस डोनेशन जो भी आपको रिसीव होता है उसमें से आप लेस करोगे 5% ऑफ टोटल डोनेशन और 1 लाख which ever is higher जो आएगा वो इसमें से लेस करोगे, जो बचेगा वो 30% से टैक्सेबल होगा, और जितना लेस किया वो नॉर्मल रेट वाले में जाएगा, वो नॉर्मल रेट वाले स्टेटमेंट में जाएगा। अब एक और चीज समझना है यहाँ पे, all people please pay attention. मैंने बोला एनोनिमस डोनेशन 30% से टैक्सेबल होता है अंडर सेक्शन 115 बीबीसी, लेकिन ये सेक्शन रिलीजियस ट्रस्ट पे नहीं लगेगी। चैरिटेबल है तो लगेगी, रिलीजियस है तो नहीं लगेगी। रिलीजियस चैरिटेबल दोनों है तो स्कूल के टूवर्ड्स और हॉस्पिटल के टूवर्ड्स जो मिलता है उस पर 115 बीबीसी लगेगा, बाकी पे 115 बीबीसी है वो आपका नहीं लगेगा करके, ठीक है। अब एक और चीज समझना है यहाँ पे, मेनी टाइम क्या होता है, आपका अप्लाइड इस साल ज्यादा हो जाता है। अप्लाइड अगर इनकम से ज्यादा होता है, जो ट्रस्ट की इनकम होती है ना उससे ज्यादा अगर अप्लाइड हो जाता है, ऐसा कैसे हो सकता है सर? जो 85% बचता है उससे ज्यादा अप्लाइड कैसे हो सकता है? जैसे मैनी टाइम आप अक्रूअल बेसिस पे खर्चे कर लेते हो, जैसे इस साल का इनकम 10 लाख ही बचा 85% और आपने खर्चा कर दिया 15 लाख, तो उस केस में 5 लाख है वो ज्यादा अप्लाइड हो गया, ठीक है, अक्रूअल बेसिस पे। तो उस केस में जितना ज्यादा अप्लाइड होता है उसको आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो और अगले सालों में उसको अप्लाइड में ले सकते हो, मैं अगले सालों में जाके उसको सेट ऑफ कर सकते हो। अब एक और चीज समझना, एक सबसे बड़ा डाउट ये आता है कि सर आप जो बोल रहे हो ना ये 15% वाला, ये 15% किस पे लेने का? तो 15% आपको इनकम पे लेने का, जो भी इनकम आता है उस इनकम पे आपको 15% स्टैंडर्ड डिडक्शन लेना पड़ता है। बट इनकम का मतलब क्या? इनकम का मतलब ग्रॉस रिसिट या नेट ऑफ रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। अब यहाँ पे दोनों व्यू है, इंस्टीट्यूट दोनों व्यू लेती है, ठीक है। एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे एक मान लो स्कूल है, उसका ग्रॉस रिसिट है वो 100 करोड़ है और उसमें है ना रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जो ऑपरेशनल एक्सपेंसेस है वो मान लो 40 करोड़ है, तो ये 60 बचा। तो क्वेश्चन ये आता है 60 पे लेंगे 15% या 100 पे लेंगे? तो यहाँ पे अगर आप इनकम वर्ड को देखो तो इनकम में obviously net of revenue expenditure आपको 60 पे लेना चाहिए 15%। लेकिन एक सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है वो ये बोलता है कि यहाँ पे इनकम का मतलब ग्रॉस रेवेन्यू से रहेगा, जो ग्रॉस रिसिट है जो 100 करोड़, 100 करोड़ पे आप 15% लोगे। अब एक बात समझना, एग्जाम में जब भी क्वेश्चन आता है आपको एक से सॉल्व करना है और दूसरे का आपको ऑल्टरनेटिव देना है। कंपाइलर में जितने भी क्वेश्चन देखोगे तो कंपाइलर कुछ क्वेश्चन मैंने ऐसे जिसमें ग्रॉस बेसिस लेके किया है, कुछ क्वेश्चन ऐसे जिसमें मैंने नेट बेसिस लेके किया है और लास्ट में आपको ऑल्टरनेटिव में उसका आंसर दिया है। अब एक और चीज समझना, नेक्स्ट पॉइंट ये आता है यहाँ पे, नेक्स्ट पॉइंट जो है वो नेक्स्ट पॉइंट ये आता है कि भैया चैरिटेबल पर्पस का मतलब क्या होता है, what is the meaning of charitable purpose. तो चैरिटेबल पर्पस देखो, चैरिटेबल और रिलीजियस दो ट्रस्ट, रिलीजियस का कहीं पे डिफाइन किया हुआ नहीं है, रिलीजियस का मतलब मंदिर मस्जिद गुरुद्वारा से समझो, that is the religious. But charitable का मतलब क्या होता है, तो चैरिटेबल को सेक्शन 2 क्लॉज 15 में डिफाइन किया हुआ है। चैरिटेबल पर्पस में सबसे पहला पॉइंट आता है रिलीफ ऑफ पुअर। अगर आप relief of poor, relief of poor का मतलब रोटी कपड़ा मकान वगैरह गरीब लोगों को आप देते हो, अगर आपका ऑब्जेक्टिव ये है तो चैरिटेबल होगा। दूसरा अगर आपका एजुकेशनल, तीसरा मेडिकल और चौथा योगा।
पांचवा preservation of the historical place monuments, और छठा अगर preservation of the wild life sanctuary वगैरह उसके प्रिजर्वेशन के लिए आपने ट्रस्ट बनाया तो वो चैरिटेबल में आएगा। तो मैंने बोला चैरिटेबल में मैंने आपको छह पॉइंट बताए। अब एक बात समझना, ये चैरिटेबल में छह पॉइंट कौन कौन से समझने की कोशिश करना। सबसे पहला रिलीफ ऑफ the poor, दूसरा एजुकेशन, तीसरा योगा, चौथा तुम्हारा कौन सा है, that is पहला रिलीफ ऑफ पुअर, दूसरा एजुकेशन, तीसरा मेडिकल, चौथा योगा, पांचवा preservation, preservation of the historical places monuments और preservation of the wild life sanctuary वगैरह। ये सब तुम्हारे चैरिटेबल पर्पस की डेफिनेशन में आएंगे। अगर आपका ऑब्जेक्टिव ये है तो ये चैरिटेबल है। लेकिन एक चीज समझना, एक लास्ट में इन्होंने एक और पॉइंट डाला है, that is any other advancement of any other objective of general public utility, it is like a etcetera etcetera वाला पॉइंट। क्या भैया ऐसा कोई भी आपका काम है वो चैरिटेबल बन जाएगा, advancement of any other objective of general public utility, मतलब आप कुछ भी करो, पानी की बोतल बेचो, क्लासेस चलाओ, कोचिंग क्लास चलाओ, ये भी चैरिटेबल है। लेकिन एक चीज समझना, यहां पे लोगों ने मजे लेने चालू कर दिए, बोलते advancement of any other objective of general public utility में लोग क्या करते थे, बिजनेस करते थे, बोलते थे चैरिटेबल है, इनकम एग्जेम्प्ट हो जाएगी। तो लॉ मेकर्स ने फिर इससे रिलेटेड अमेंडमेंट किया। नेक्स्ट एक मिनट तक जो मैं आपके साथ में बोलने जा रहा हूं वो सिर्फ इस लास्ट पॉइंट से रिलेटेड रहेगा, वो सिर्फ लास्ट पॉइंट से रिलेटेड रहेगा, that is advancement of any other objective of general public utility. एक चीज समझना, फिर लॉ मेकर्स ने लॉ में अमेंडमेंट किया कि अगर आपका objective advancement of any other objective of general public utility है तो उस केस में आप बिजनेस नहीं कर सकते। Advancement of any other objective of general public utility में आप बिजनेस नहीं कर सकते। लेकिन एक चीज समझना, अगर आप बिजनेस करते हो और वो बिजनेस का ग्रॉस रिसिप्ट आपकी टोटल ग्रॉस रिसिप्ट से, बिजनेस का ग्रॉस रिसिप्ट आपकी टोटल ग्रॉस रिसिप्ट के 20% से ज्यादा नहीं है, मींस बिजनेस का ग्रॉस रिसिप्ट जो है वो तुम्हारी टोटल ग्रॉस रिसिप्ट के 20% से ज्यादा नहीं है, तो चलेगा, वो चैरिटेबल माना जाएगा। जैसे ट्रस्ट का टोटल ग्रॉस रिसिप्ट है वो 100 करोड़ है, बिजनेस का ग्रॉस रिसिप्ट 18 करोड़ है, चलेगा, ये चैरिटेबल ट्रस्ट है। लेकिन मान लो अगर वो 100 करोड़ है, ये 20 करोड़ है, तो भी चैरिटेबल माना जाएगा। अगर टोटल ग्रॉस रिसिप्ट 100 करोड़ है, ये 22 करोड़ है, तो उस केस में ये चैरिटेबल ट्रस्ट नहीं है, इस साल उसको कोई भी एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी। लेकिन क्वेश्चन ये आता है कि अगर बिजनेस का ग्रॉस रिसिप्ट 20 करोड़ से ज्यादा हो गया तो क्या यहां पे 20% से ज्यादा हो गया टोटल ग्रॉस रिसिप्ट के से, तो क्या यहां कमिश्नर को रजिस्ट्रेशन कैंसिल करना पड़ेगा? Answer is no, there is no need to cancel the registration. आपको रजिस्ट्रेशन कैंसिल करने की जरूरत नहीं है। अगर अगले साल वापस ये कम होता है, अगले साल जो है ये अगर कम होता है तो अगले साल वो चैरिटेबल ट्रस्ट माना जाएगा, अगले साल उसको एग्जेम्पशन मिल जाएगी। अब एक और बात समझना, एक सेक्शन होती है 1023 सी। ये 1023 सी सेक्शन क्या बोलती है पता है क्या भैया? कुछ हॉस्पिटल और स्कूल कॉलेजेस वगैरह होते हैं, उनको 1023 सी में एग्जेम्पशन मिलती है, जैसे ये ट्रस्ट जैसी ही सेक्शन होती है। अब इसका पहला पार्ट ये बोलेगा कि जो भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल होते हैं और गवर्नमेंट स्कूल्स होते हैं, government hospital, government educational institution, उसको बोलेंगे कि पूरे साल में जो उनकी इनकम होती है उसमें गवर्नमेंट ग्रांट है वो 50% से ज्यादा है। मतलब जो भी स्कूल या हॉस्पिटल है उसका जो टोटल रिसिप्ट है उसमें गवर्नमेंट ग्रांट 50% से ज्यादा है, उसको गवर्नमेंट हॉस्पिटल या गवर्नमेंट स्कूल्स बोलेंगे। तो जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल, गवर्नमेंट स्कूल जिसका जो मेन पर्पस है वो एजुकेशनल या मेडिकल रिलीफ देना है, उनकी इनकम पूरी एग्जेम्प्ट है, कुछ भी अप्लाइड नहीं करना, कुछ नहीं, पूरी इनकम जो हुई वो इनकम पूरी एग्जेम्प्ट है। दूसरा एक चीज समझना, अगर कोई भी गवर्नमेंट नहीं है, अदर वाला, अगर कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन या फिर मेडिकल लाइक इंस्टीट्यूशन है, मेडिकल हॉस्पिटल है या एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, और जिनका मेन पर्पज एजुकेशन या मेडिकल रिलीफ देना है और पूरे साल में मिला के उनका जो ग्रॉस रिसिप्ट है वो वन करोड़ से ज्यादा नहीं है। मैंने क्या बोला, कोई एजुकेशनल कॉलेज या फिर कोई हॉस्पिटल्स वगैरह है और उसका जो ग्रॉस रिसिप्ट पूरे साल का मिला के अगर वन करोड़ से ज्यादा का नहीं है तो उसकी इनकम पूरी एग्जेम्प्ट है। तो एग्जामिनर आपको क्वेश्चन कैसे देगा, एक बड़ा क्वेश्चन देगा ट्रस्ट का और उसमें दे देगा कि ट्रस्ट का एक इंजीनियरिंग कॉलेज है जिसका ग्रॉस रिसिप्ट 90 लाख है और उसकी इनकम 10 लाख है, पूरी एग्जेम्प्ट है, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। तो देखो बेटा, दो पॉइंट मैंने बताया, एक तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल गवर्नमेंट स्कूल है उसकी इनकम पूरी एग्जेम्प्ट है। दूसरा, अगर कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन हॉस्पिटल है और उसका ग्रॉस रिसिप्ट जो है वो वन करोड़ से ज्यादा का नहीं है और उसका मेन पर्पज एजुकेशनल या मेडिकल रिलीफ देना है तो उसकी इनकम भी पूरी एग्जेम्प्ट है, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं। तीसरा ये बोलता है कि अगर कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, फंड है, ट्रस्ट है, हॉस्पिटल है, वो अगर मान लो ऊपर जो दो पॉइंट थे उसमें कवर नहीं होता है और उनको कुछ एग्जेम्पशन चाहिए तो उनको टेन ट्वेंटी थ्री सी का अप्रूवल लेना पड़ता है। देखो बाकी लोग हैं उनको अप्रूवल लेना पड़ेगा टेन ट्वेंटी थ्री सी का, तब उनकी इनकम एग्जेम्प्ट होगी। लेकिन ये अप्रूवल के लिए आपको अप्लाई करना पड़ेगा thirtieth September of the assessment year, मतलब प्रीवियस ईयर के लिए अगर आपको एग्जेम्पशन चाहिए तो thirtieth September of assessment year तक आपको अप्लाई करना पड़ेगा टेन ट्वेंटी थ्री सी के लिए, तो आपको जो कमिश्नर है वो एग्जेम्पशन दे सकता है। लेकिन ये जो टेन ट्वेंटी थ्री सी की ये वाली जो लास्ट वाले के लिए जो एग्जेम्पशन रहेगी ना, ये एग्जेम्पशन इलेवन ट्वेल्व जैसी ही रहेगी। मीन्स इसमें भी वही कंडीशन है कि पंद्रह परसेंट आप सेट असाइड करो, एटी फाइव परसेंट में से जितना आप अप्लाइड करो एंड ऑल, वो सब कंडीशन है, वो सब लग जाएगी। अब एक और बात समझना, नेक्स्ट सेक्शन और next topic that is the accreted income वाला टॉपिक, और जिसको अपन EXIT TAX बोलते हैं। एक बात बताओ, पहले ये डाउट आता था कि अगर कोई भी ट्रस्ट है वो मान लो ट्वेंटी ईयर से एग्जेम्पशन ले रहा है, ट्वेंटी ईयर से वो एग्जेम्पशन ले रहा है, ट्वेंटी ईयर से उसकी इनकम एग्जेम्प्ट है, मजे कर रहा है, इस साल उसने कुछ वायलेशन कर दिया और सीआईटी ने क्या किया, उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया। अगर सीआईटी ने उसका रजिस्ट्रेशन इस साल कैंसिल किया तो उसके केस में क्या होगा? मैं बताऊं, अगर सीआईटी ने इस साल रजिस्ट्रेशन कैंसिल किया तो इस साल से एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी, बट पहले तो मिल गई करके, ठीक है, पहले तो मिल गई। तो लॉ मेकर्स ने बोला ऐसा कैसे, लॉ मेकर्स ने ऐसे प्रोविजन डाले और ऐसे प्रोविजन डाल के उन्होंने बोला कि हम कुछ ऐसा करेंगे जिसमें आपकी रूह कांप जाएगी करके, ठीक है। तो इन्होंने एक सेक्शन डाली वन वन फाइव टी डी, और ये वन वन फाइव टी डी बड़ी खतरनाक सेक्शन है। ये बोलती है कि तीन केस ऐसे हैं, तीन केस देखो मेरी तरफ देखो, तीन केस ऐसे हैं जिसमें ट्रस्ट की जो एक्रिएटेड इनकम है ना, एक्रिएटेड इनकम का मतलब जितनी आज ट्रस्ट के पास असेट पड़ी है, जितनी आज ट्रस्ट के पास असेट पड़ी है उसकी जो फेयर मार्केट वैल्यू रहेगी ना, उस फेयर मार्केट वैल्यू पे हम सीधा एमएमआर से टैक्स ले लेंगे। मैंने क्या बोला, समझने की कोशिश करना। मैंने बोला कि एक सेक्शन होती है वन वन फाइव टीडी, और वन वन फाइव टीडी ये बोलती है कि ट्रस्ट की जितनी भी एक्रिएटेड इनकम है, एक्रिएटेड इनकम का मतलब जो टोटल असेट की वैल्यू, आज जितनी असेट बनाई है लास्ट के बीस साल में, आज जो असेट बनाई है, जितनी असेट बनाई है, वो असेट माइनस जो लाइबिलिटी करने के बाद जो भी बचेगा उस पर सीधा हम एमएमआर की रेट से टैक्स लेंगे। लेकिन एक चीज समझना, यहां एमएमआर थर्टी 34.944% रहेगा। जितनी बाकी जगह आपने एमएमआर देखा, लाइक बाकी जगह जहां जहां आपने एमएमआर देखा वहां पे हर जगह 42 पॉइंट समथिंग होता है, क्योंकि 30% प्लस आपका क्या रहता है उसमें 37% हाईएस्ट सरचार्ज इंडिविजुअल एचयूएफ वाला और प्लस 4% करके 42 पॉइंट समथिंग आता है, अप्रॉक्स 43% के करीब आता है। लेकिन ये ऐसा पहला केस है जहां एमएमआर जो रहेगा ना वो 34.944% रहेगा। आप ऐसा कैसे बोल रहे हो? देखो, जो अपना गवर्नमेंट का जो फाइनेंस बजट आता है, बिल आता है, उस बिल में और उसके बाद में जो एक्ट बनता है उसमें ही लिखा हुआ है कि ये डिस्ट्रीब्यूटेड इनकम माना जाएगा। ये जो है ना, ये डिस्ट्रीब्यूटेड इनकम पे टैक्स जैसे माना जाएगा। जैसे डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स में अपन सरचार्ज कितना लेते हैं, 12%, तो यहां पे भी बोला है आपको 12% ही सरचार्ज लेना है, तो आपका 34.944% है वो यहां एमएमआर का रेट रहेगा। तो देखो बेटा, मैंने क्या बोला, all people please pay attention. मैंने बोला तीन केस ऐसे हैं जिसमें ट्रस्ट की जो एक्रिएटेड इनकम रहेगी ना, एक्रिएटेड इनकम इस टोटल जो असेट रहेगी ना, उस असेट पे हम एमएमआर की रेट से टैक्स लगा देंगे। ये तीन केस कौन कौन से? सबसे पहला, if trust is converted into non eligible form, trust है उसका कन्वर्जन हो जाता है नॉन एलिजिबल फॉर्म में। बट नॉन एलिजिबल फॉर्म का मतलब क्या होता है, या तो ट्रस्ट का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया, या तो ट्रस्ट का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया, या फिर ट्रस्ट ने अपने ऑब्जेक्टिव में कुछ मॉडिफिकेशन किया, ट्रस्ट ने अपने जो ऑब्जेक्टिव है उसमें कुछ मॉडिफिकेशन ऑल्टरेशन किया, और बेटा उस ईयर के एंड तक ट्रस्ट ने फ्रेश रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया, या फिर फ्रेश रजिस्ट्रेशन करवाया, लेकिन हुआ क्या कि सीआईटी ने उसका एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दिया। तो इस केस में यह मान लिया जाएगा कि trust is converted into non eligible form. तो देखो बेटा, सबसे पहला पॉइंट, पहला पॉइंट ये बोलता है कि trust is converted into non eligible form. But ये कब माना जाएगा trust is converted into non eligible form? दो केस में। सबसे पहला, अगर ट्रस्ट का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाता है या फिर ट्रस्ट का कुछ ऑब्जेक्टिव में उसने मॉडिफिकेशन ऑल्ट्रेशन किया और उस साल उन्होंने फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई नहीं किया या फिर फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई किया था लेकिन सीआईटी ने उसका एप्लीकेशन क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया। दूसरा केस, अगर ट्रस्ट का किसी दूसरे ट्रस्ट के साथ मर्जर हो जाता है और वो ट्रस्ट का जो है वो सिमिलर ऑब्जेक्ट नहीं है और वो रजिस्टर्ड नहीं है, अगर किसी नॉन एलिजिबल ट्रस्ट के साथ मर्जर हो रहा हो जाता है, मींस किसी ऐसे ट्रस्ट के साथ मर्जर हो जाता है जो रजिस्टर्ड नहीं है और उसका जो है लाइक क्या बोलते हैं ऑब्जेक्टिव सेम नहीं है, उसके साथ मर्जर हो जाता है तो। और तीसरा, अगर ट्रस्ट का डिसोल्यूशन हो जाता है। अब एक चीज समझना, जब भी ट्रस्ट का डिसोल्यूशन होता है तो ट्रस्ट को क्या करना पड़ता है पता है? डिसोल्यूशन के मंथ के एंड से, जिस मंथ में डिसोल्यूशन हुआ उस मंथ के एंड से नेक्स्ट ट्वेल्व मंथ के अंदर अंदर जो भी ट्रस्ट की असेट होती है वो दूसरे ट्रस्ट को बांटनी पड़ती है, मींस दूसरे ट्रस्ट को डिस्ट्रीब्यूट करनी पड़ती है डिसोल्यूशन के केस में। तो अगर मान लो ट्वेल्व मंथ एक्सपायर हो गया और तब तक वो असेट अगर दूसरे ट्रस्ट को, दूसरे जो रजिस्टर्ड ट्रस्ट या इंस्टीट्यूशन जो होती है टेन ट्वेंटी थ्री सी में, उनको बांटनी पड़ती है। अगर उन्होंने नहीं बांटा तो ट्रस्ट की एक्रिएटेड इनकम पे एमएमआर की रेट से टैक्स लग जाएगा। It is called exit tax. तो देखो बेटा, मैंने क्या बोला, all people please pay attention.
मैंने बोला तीन केस ऐसे हैं, मैं थोड़ा धीरे पढ़ा रहा हूं, रिवाइज करवा रहा हूं, बट ये एक्चुअली बहुत जरूरी है इसके लिए। तीन केस ऐसे हैं जिसमें ट्रस्ट की एक्रिएटेड इनकम जो रहेगी, जो असेट की फेयर मार्केट वैल्यू रहेगी, उस पर एमएमआर की रेट से टैक्स लग जाएगा। अब एक बात समझना, ये तीन केस कौन-कौन से? सबसे पहले trust is converted into non eligible form. Non eligible form में ट्रस्ट का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाना, या उस साल उन्होंने क्या किया, अपने जो भी ऑब्जेक्टिव है उसमें मॉडिफिकेशन ऑल्ट्रेशन किया और उस साल फ्रेश रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया, या फिर उन्होंने फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई किया लेकिन उन्होंने सीआईटी ने उसका एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दिया, या फिर वो किसी और ट्रस्ट के साथ मर्जर हो जाता है जो कि उसका ऑब्जेक्टिव सेम नहीं है और रजिस्टर्ड नहीं है, या फिर वो क्या करते हैं पता है, डिसोल्यूशन के मंथ के एंड से 12 मंथ के अंदर वो असेट किसी दूसरे रजिस्टर्ड ट्रस्ट को नहीं बांटते, तो उस केस में क्या होगा कि ट्रस्ट की जो भी एक्रिएटेड इनकम है उस पर एमएमआर की रेट से टैक्स लग जाएगा। अब आप मुझे बार-बार बोल रहे हो accreted income, accreted income, accreted income का मतलब होता क्या है? तो मैं बता दूं, एक्रिएटेड इनकम का मतलब यहां पे होता है कि एफएमवी ऑफ the asset ले लो और माइनस लाइबिलिटी लेस कर दो। एफएमवी ऑफ the asset और माइनस लाइबिलिटी को लेस कर दो। आज ट्रस्ट के पास जितनी एफ असेट है उसकी फेयर मार्केट वैल्यू निकालो और उसमें से लाइबिलिटी लेस कर दो, जो बचेगा that is called accreted income, उस पे एमएमआर की रेट से टैक्स भर दो। अब आप मुझे बोलोगे सर असेट में कौन सी असेट लेनी है, मैं बता दूं, आप बैलेंस शीट में जो असेट दे रखी है सबकी फेयर मार्केट वैल्यू निकालो। जो भी असेट है वो सब असेट आपको लेने का है, लेकिन इसमें एक चीज ध्यान रखना आप लोग, एक चीज ध्यान रखना, असेट जब आप लेते हो तो तीन असेट को नहीं लेना है। पहला तो अगर कोई असेट है वो एग्रीकल्चर इनकम से एक्वायर किया था, अगर कोई असेट ट्रस्ट ने एग्रीकल्चर इनकम से एक्वायर किया था, एक बात बताओ, अगर ट्रस्ट ने एग्रीकल्चर इनकम से एक्वायर किया था वो असेट को क्यों छुड़वा रहे हैं? क्योंकि अगर ट्रस्ट ट्वेल्व डबल ए का रजिस्ट्रेशन नहीं भी होता तो भी एग्रीकल्चर इनकम तो एग्जेम्प्ट होती है उसके लिए। तो अगर कोई असेट ऐसी है जो एग्रीकल्चर इनकम से एक्वायर की थी वो असेट को आपको नहीं लेना। दूसरा, दूसरा लॉ मेकर्स ये बोलते हैं कि अगर कोई भी असेट है वो असेट ट्रस्ट ने खरीदी थी जिस दिन ट्रस्ट क्रिएट हुआ था उस दिन से लेके और जिस दिन उसके लिए ट्वेल्व डबल ए का रजिस्ट्रेशन इफेक्टिव हुआ उस दिन से पहले तक जो भी असेट उसने एक्वायर की थी वो असेट को भी छोड़ दो। बड़ी सिंपल सी बात है। एक बात बताओ, हमारा ट्रस्ट जो वेव क्रिएटर है वो लास्ट दस साल से है, लेकिन रजिस्ट्रेशन आज हुआ, तो मैं बताऊं पिछले साल तक तो हम टैक्स भरते थे, पिछले साल तक रजिस्टर्ड ट्वेल्व डबल ए में नहीं था तो हम क्या करते थे, टैक्स भरते थे। तो पिछले साल तक जितनी भी असेट एक्वायर की होगी उनको आप हटा दो, क्योंकि वो, वो वाली इनकम से एक्वायर की होगी जिस पे आपने टैक्स भरा। लेकिन एक बात बताऊं, अभी थोड़े टाइम पहले मैंने आपको बताया था कि भैया अगर मान लो असेसमेंट पेंडिंग है तो पुराने वाले ईयर्स पे भी एग्जेम्पशन मिल जाएगी। अगर पुराने वाले ईयर्स पे एग्जेम्पशन मिल चुकी है तो, तो फिर उन ईयर्स में जो असेट एक्वायर की थी वो वाली यहां पे एक्रिएटेड इनकम में कंसिडर करेंगे, वो वाली इन एक्रिएटेड इनकम में कंसिडर करेंगे। और तीसरा, अगर कोई असेट है वो डिसोल्यूशन के मंथ के एंड से ट्वेल्व मंथ के अंदर आपने किसी दूसरे ट्रस्ट या इंस्टीट्यूशन 1023 सी वालों को बांट दिया है तो वो आपको यहाँ पे कंसिडर करने की जरूरत नहीं है। तो मैंने क्या बोला, देखो बेटा आप एक काम करो, वैल्यूएशन डेट को असेट की फेयर मार्केट वैल्यू निकालो, माइनस लायबिलिटी लेस करो, जो भी बचेगा उस पर एक्रिएटेड इनकम से टैक्स लगाओ। अब एक चीज समझना, यहाँ पे असेट में आपको तीन असेट नहीं लेनी है। कौन सी तीन असेट नहीं लेनी है? पहली चीज तो ये कि अगर असेट एग्रीकल्चर इनकम से एक्वायर किया था, दूसरा ट्रस्ट क्रिएट हुआ उस दिन से लेके और जिस दिन ट्वेल्व डबल ए का रजिस्ट्रेशन इफेक्टिव हुआ था उससे पहले तक आपने एक्वायर किया था उसको छोड़ दो। और दूसरा तीसरा मैंने आपको बोला कि अगर डिसोल्यूशन के मंथ के एंड से ट्वेल्व मंथ के अंदर अंदर जो आपने दूसरे ट्रस्ट को बांट दी वो असेट को भी आप क्या कर दो, एक्सक्लूड कर दो। लेकिन एक चीज समझना सर, आप बोल रहे हो वैल्यूएशन, ये वैल्यूएशन कौन सी डेट को करना है भाई, फेयर मार्केट वैल्यू वगैरह आपको निकालना है, ये कौन सी डेट को निकालना है, इसका डेट क्या रहेगा? तो मैं बताऊँ आपको, देखो वैल्यूएशन डेट क्या रहेगी। सबसे पहला, अगर trust is converted into non eligible form, means trust का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाता है, अगर रजिस्ट्रेशन कैंसिल हुआ तो कैंसिलेशन का डेट, अगर मॉडिफिकेशन ऑल्ट्रेशन हुआ तो मॉडिफिकेशन ऑल्ट्रेशन का डेट, अगर मर्जर हुआ तो मर्जर का डेट, और डिसोल्यूशन हुआ तो डिसोल्यूशन का डेट। ये तुम्हारी वैल्यूएशन डेट रहेगी, इस दिन आपको ये सब करना पड़ेगा। अब एक और बात समझना, ये एक्रिएटेड इनकम पे जो भी टैक्स रहेगा ये ट्रस्ट को 14 डेज में पे करना पड़ेगा। जो ट्रस्ट है वो ट्रस्ट को 14 डेज में पे करना पड़ेगा, 14 डेज है वो 14 डेज में पे करना पड़ेगा। लेकिन आप मुझे ये बोलोगे ये 14 डेज कहां से काउंट होंगे, तो समझने की कोशिश करना ये 14 डेज कहां से काउंट होंगे। All people please pay attention. सबसे पहला, अगर ट्रस्ट का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया तो ट्रस्ट है वो आईटेट में अपील में जा सकता था। ट्रस्ट का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हुआ, ट्रस्ट आईटेट में अपील में जा सकता था। अपील में जाने का टाइम लिमिट होता है 60 डेज। अगर वो 60 डेज एक्सपायर हो गए, ट्रस्ट ने एप्लीकेशन नहीं किया आईटेट में, अपील नहीं किया, तो जैसे ही वो 60 डेज कंप्लीट हो गए उसके बाद से 14 डेज के अंदर अंदर ये टैक्स भरना पड़ेगा। दूसरा, अगर ट्रस्ट मान लो आईटेट में अपील में चला गया तो आगे से जो अपीलेट अथॉरिटी है उसका कैंसलेशन का कंफर्मेशन का ऑर्डर मिला असेसी को, असेसी को कंफर्मेशन का ऑर्डर मिला कि आपका तो रजिस्ट्रेशन कैंसिल होना ही चाहिए था, तो जिस दिन कंफर्मेशन का ऑर्डर मिला उसके बाद के 14 डेज के अंदर अंदर आप ये टैक्स भर दो। अगर मॉडिफिकेशन ऑल्ट्रेशन का केस है और मान लो उस ईयर में, उस ईयर में आपको फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करना पड़ता था, अगर आपने उस ईयर में फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई नहीं किया तो वह जैसे ही वो ईयर कंप्लीट होगा उसके बाद के 14 डेज के अंदर अंदर आपको टैक्स भरना पड़ेगा। जैसे ही वो ईयर कंप्लीट होगा, वो कंप्लीट होने के बाद 14 डेज के अंदर अंदर आपको गवर्नमेंट को टैक्स भरना पड़ेगा। विद इन 14 डेज आपको गवर्नमेंट को टैक्स भरना पड़ेगा। वो ईयर कंप्लीट हुआ और आपने फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई नहीं किया तो वो जैसे ईयर कंप्लीट हुआ उसके बाद के 14 डेज में भरना पड़ेगा। अगर मान लो आपने फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई किया था और आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गई, तो रिजेक्शन के अगेंस्ट आप आईटेट में अपील में जा सकते थे। आईटेट में अपील में जाने का टाइम लिमिट होता है 60 डेज, वो 60 डेज एक्सपायर हो गया, आप अपील में नहीं गए, तो जैसे ही 60 डेज कंप्लीट हुआ उसके बाद के 14 डेज में टैक्स भर दो। अगर आप आईटेट में चले गए और वहां से कंफर्मेशन ऑफ रिजेक्शन का ऑर्डर आया, तो जिस दिन रिजेक्शन का कंफर्मेशन का ऑर्डर आया उस दिन के बाद के 14 डेज के अंदर अंदर आप गवर्नमेंट को टैक्स भर दो। अगर मर्जर का केस है तो मर्जर के डेट से 14 डेज के अंदर अंदर आप गवर्नमेंट को टैक्स भर दो। और अगर डिसोल्यूशन का डेट है तो डिसोल्यूशन से 14 डेज नहीं लिया जाएगा, 12 मंथ जहां कंप्लीट हो जाते हैं उसके बाद से 14 डेज का है अंदर अंदर आप गवर्नमेंट को टैक्स भर दो। अगर मान लो आप 14 डेज में ये टैक्स नहीं भरते हो तो 15 डेज से आपको 1% पर मंथ और पार्ट ऑफ the month की रेट से इंटरेस्ट लग जाएगा।
और उसके बाद वन वन फाइव टी एफ ये बोलती है कि ट्रस्ट को असेसी इन डिफॉल्ट बनाया जाएगा, असेसी इन डिफॉल्ट बनाया जाएगा और उस पर इंटरेस्ट पेनल्टी है वो टू ट्वेंटी, टू ट्वेंटी वन की लग सकती है। अब एक चीज समझना सर, क्वेश्चन ये आता है कि सर अपने को असेट की फेयर मार्केट वैल्यू लेनी है तो असेट की फेयर मार्केट वैल्यू निकालेंगे कैसे? क्योंकि एक्रिएटेड इनकम का मतलब होता है असेट्स की फेयर मार्केट वैल्यू लो माइनस लायबिलिटी लेस करो, जो बचेगा उस पर आपको टैक्स भरना है। तो असेट की फेयर मार्केट वैल्यू निकालेंगे कैसे? तो मैं बता दूँ, जिस दिन वैल्यूएशन डेट है उस दिन की बैलेंस शीट लो और बैलेंस शीट में जो fair market value all asset की फेयर मार्केट वैल्यू आपको लेनी है। लेकिन एक चीज समझना, उसमें से आपको टीडीएस टीसीएस एडवांस टैक्स नहीं लेना। मतलब बैलेंस शीट को पकड़ो और बैलेंस शीट में से टीडीएस टीसीएस एडवांस टैक्स को आपको नहीं लेना, टीडीएस टीसीएस एडवांस टैक्स को नहीं लेना, as well as deferred revenue expenditure जो असेट साइड में अगर है तो उसको भी नहीं लेना। तो टीडीएस टीसीएस एडवांस टैक्स को नहीं लेना, जो भी डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंसेस वगैरह असेट साइड में डालते हैं उनको भी नहीं लेना, बाकी असेट्स को आपको लेना है और उनकी फेयर मार्केट वैल्यू आपको निकालनी है। बट आप बोलोगे फेयर मार्केट वैल्यू निकालते कैसे है? तो फेयर मार्केट वैल्यू निकालने के लिए सबसे पहले अगर मान लो वो शेयर्स एंड सिक्योरिटी है, मींस ट्रस्ट के पास शेयर एंड सिक्योरिटी है, तो ट्रस्ट के पास में शेयर एंड सिक्योरिटी है। सबसे पहले अगर मान लो वो कोटेड शेयर एंड सिक्योरिटी है, कोटेड का मतलब होता है लिस्टेड करके, ठीक है। अगर लिस्टेड है तो उस केस में आप एक काम करो कि जिस दिन वैल्यूएशन डेट है उस दिन का जो भी हाईएस्ट और लोएस्ट उसका कोट है उसका एवरेज ले लो। तो average of the highest and lowest quote, जैसे हाईएस्ट सेवेंटी था लोएस्ट सिक्सटी था, तो आप सिक्सटी फाइव है सिक्सटी फाइव को ले लो। लेकिन आप बोलोगे वैल्यूएशन डेट जिस दिन को अपन वैल्यू निकाल रहे हैं उस दिन ट्रेडिंग हुआ ही नहीं, तो उसके पिछले कौन से दिन ट्रेडिंग हुआ था, उसके पिछले कौन से दिन ट्रेडिंग हुआ था उस दिन का आप एवरेज ले लो। अब एक और चीज समझना, यहां अनकोटेड इक्विटी शेयर है उसके केस में क्या होगा वो अपन थोड़ी देर बाद अपन देखते हैं। उसके बाद में मान लो तुम्हारा अनकोटेड कोई सिक्योरिटी है बट वो इक्विटी शेयर को छोड़ के अनकोटेड है, तो उसके केस में आप एक काम करो, एफएमवी निकाल दो, एनआरवी निकाल दो as per the valuation report of the merchant banker और अकाउंटेंट। मींस अकाउंटेंट या मर्चेंट बैंकर से आप क्या करो, अनकोटेड जो सिक्योरिटी है उसकी आप क्या निकाल दो, एफएमवी निकाल दो। अब एक और चीज समझना, अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी है, ट्रस्ट के पास इमूवेबल प्रॉपर्टी है, तो उसमें क्या करने का कि जो भी वैल्यूएशन डेट को स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू है और तुम्हारा एनआरवी है whichever is higher, means stamp duty value और एनआरवी which ever is higher करके, ठीक है। एनी अदर असेट के केस में आप क्या करोगे, एनआरवी और FMV on the valuation date, means any other asset के केस में आपको एनआरवी लेना है। अब एक और चीज समझना, अगर ट्रस्ट के पास में किसी जो ट्रस्ट है वो ट्रस्ट के पास में किसी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के शेयर है तो उसकी वैल्यू कैसे निकालोगे, तो आप प्राइवेट लिमिटेड कंपनी जो है पहले उसकी बैलेंस शीट को पकड़ लो और बैलेंस शीट की असेट जो है वो असेट्स पहले ले लो और माइनस लाइबिलिटी कर दो, वो उसकी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का नेटवर्थ आ जाएगा। Divide by total paid up share capital कितना है और मल्टीप्लाई बाय ट्रस्ट के पास पेड अप शेयर कैपिटल कितना है, तो वो तुम्हारे इक्विटी शेयर जो अनकोटेड इक्विटी शेयर है, अनलिस्टेड इक्विटी शेयर है, उसकी वैल्यू आ जाएगी। लेकिन ध्यान रखना, वो प्राइवेट लिमिटेड की बैलेंस शीट को जब आप पकड़ते हो तो उसमें आपको असेट लेते टाइम एक चीज ध्यान रखना, असेट्स की बुक वैल्यू लेनी है, ठीक है, असेट की बुक वैल्यू लेनी है और किसी किसी की मार्केट वैल्यू लेनी है। बुक वैल्यू लेनी है कुछ असेट की, लेकिन एक चीज समझना, बुक वैल्यू असेट की लेते टाइम भी आप वही चीजें नहीं लोगे, एडवांस टैक्स, टीडीएस और टीसीएस है वो आप नहीं लोगे असेट साइड में, ठीक है। उसके बाद डेफर्ड एक्सपेंडिचर है वो भी नहीं लोगे करके, ठीक है। और असेट में कुछ असेट की फेयर मार्केट वैल्यू लेनी है, जैसे जो भी तुम्हारा बुलियन ज्वेलरी है, प्रीसियस स्टोन है, आर्टिस्टिक वर्क है, शेयर सिक्योरिटी, इमूवेबल प्रॉपर्टी है, उनकी आपको फेयर मार्केट वैल्यू लेनी है। तो आप प्राइवेट लिमिटेड कंपनी उसकी बैलेंस शीट लो, उसकी सब असेट लो, एडवांस टैक्स, टीडीएस, टीसीएस को छोड़ दो, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को छोड़ दो, बाकी की आप बुक वैल्यू लोगे, लेकिन जो भी इमूवेबल प्रॉपर्टी है, शेयर सिक्योरिटी है करके, ठीक है, और तुम्हारा jewellery, drawing, painting, sculpture, archaeological collection, any other work of art है एंड इमूवेबल प्रॉपर्टी है, इनके लिए आपको फेयर मार्केट वैल्यू निकालनी है इस रूल के हिसाब से ही, ठीक है। और उसके बाद आप लाइबिलिटीज की बुक वैल्यू ले लो, लेकिन एक चीज समझना, लाइबिलिटीज लेते टाइम आपको पेड अप शेयर कैपिटल है वो नहीं लेना है, जो भी तुम्हारा रिजर्व एंड सरप्लस है उसको नहीं लेना है, प्रोविजन फॉर TAXATION है उसको आपको नहीं लेना है, अनसर्टेन लाइबिलिटीज का प्रोविजन है उसको भी आपको नहीं लेना है, कंटीजेंट लाइबिलिटीज वगैरह है वो आपको नहीं लेना है, ठीक है। अब इतना कोई डिटेल में आपको आएगा नहीं कि ट्रस्ट के पास किसी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का शेयर है और वो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी जो है वो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के शेयर की वैल्यू आप निकालो, इतना आएगा नहीं, बट इस रूल में ऐसा दे रखा है। अब एक और चीज समझना, जब ट्रस्ट की अपन लाइबिलिटी लेते हैं, देखो असेट की अपने को फेयर मार्केट वैल्यू लेनी है, ठीक है, और फेयर मार्केट वैल्यू के लिए मैंने क्या बताया, जैसे इमूवेबल प्रॉपर्टी पकड़ो एनआरवी और तुम्हारा एसडीवी, which ever is higher. अगर मैं लिस्टेड शेयर की बात करूं तो average of the highest and lowest on the valuation date करके, ठीक है। बट भैया लिस्टेड शेयर एंड सिक्योरिटी में अगर उस दिन ट्रेडिंग नहीं हुई तो उसके पिछले जिस दिन ट्रेडिंग हुई थी उस दिन का आप एवरेज ले लोगे, ठीक है। बाकी सब असेट्स के केस में आपको एनआरवी लेने का है करके, बाकी सब असेट के केस में आपको क्या लेना है, एनआरवी। लाइबिलिटीज में आपको लाइबिलिटीज है वो आपको लेनी है, लेकिन एक चीज समझना, लाइबिलिटीज को आपको बुक वैल्यू पे लेना है, बट लाइबिलिटीज में क्या क्या नहीं लेना है, जो भी ट्रस्ट का कॉर्पस फंड होता है उसको छोड़ दो, corpus is like a capital उसको आप छोड़ दो। उसके बाद रिजर्व एंड सरप्लस है उसको नहीं लेना है, कंटीजेंट लाइबिलिटी को आपको नहीं लेना है, प्रोविजन फॉर अनसर्टेन लाइबिलिटीज है वो भी आपको नहीं लेना है, और उसके बाद में प्रोविजन फॉर TAXATION है वो भी आपको नहीं लेना है, ठीक है, done. So this is the completion of your topic. मैंने इसमें थोड़ा धीरे धीरे रिवाइज करवाया दोनों टॉपिक को, कौन कौन सा, ट्रस्ट और एक्रिएटेड इनकम। जितने भी आपके क्वेश्चन है वो क्वेश्चंस को देख लो। और भैया अभी आपके पास ज्यादा टाइम नहीं है, पढ़ाई पे पूरा फोकस लगाओ और पढ़ाई करो, बहुत कम दिन बचे हैं। नेगेटिव लोगों से थोड़ा दूर रहो, पढ़ाई पे ध्यान रखो, अपना ध्यान रखो, अपनी हेल्थ का ध्यान रखा करो, ठीक है, घर वालों का ध्यान रखो, सबका ध्यान रखो, खुशी खुशी रहो, मिल बांट के रहो करके, ठीक है। और भैया मिलजुल के रहो बेसिकली, और मैं बता दूं यही लाइफ है, मिलजुल के रहो, खुश रहा करो, पॉजिटिव रहा करो और अच्छे लोगों से बात बात किया करो, और साथ साथ में बहुत ज़्यादा पढ़ाई कर लिया करो, ठीक है। Because यहाँ पे पढ़ाई का कोई भी ऑल्टरनेटिव नहीं है, सीए बनने के लिए पढ़ना पड़ेगा, पढ़ाई का कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है, there is no shortcut करके, ठीक है, कोई शॉर्टकट नहीं है भैया सीए बनने का। और सीए बनने के बाद मैं बता दूँ लाइफ बहुत अच्छी है, ये मैं सच बता रहा हूँ, बहुत अच्छा पैसे कमाओगे, उड़ाओगे, मस्त करके मजे करोगे, और वो सब सीए बनने के बाद ही हो सकता है, ठीक है। तो पहले ये डिग्री लानी है और ये डिग्री ला लो, क्योंकि ये डिग्री अगर आ गई ना मजा आ जाएगा लाइफ में, सच बता रहा हूँ, मजा आ जाएगा, ठीक है। चलो thanks a lot people, आज के लिए इतना बहुत है।